सर्दीदे दिना च मूली दे प्रांठे मूली दी सबजी ते मूली दा सलाद हर करदे पोजनदा ही समन जनदा है बहुत शारी लोक जहे हैं जो इस दी शकल देखदे सारी मुबनोल लग जन दी हैं लोकान नू ए नी पता हुंदा कि मूली खान दे बहुत सारे फाइदे हन जो साधी सेतले बेहद जुरूरी हन खाना खान दे समी मूली दीर जानना बरतो करनार डाइविटीज, बलड प्रेशर, पेट दियां बीमारियां ते पाच्चन समन्दी कई तरह नियां समस्यां मा ठीक हो जान दिया हन सरद्यां दी तपच मूली नू काला नम कला के खान नाल तेस दस वाद होर भी बद जान दा है मूली खान नाल होन वाले फाइदी मूली चे मजूद पोश्क तत्तान दे कारन इसनो कुदरती कलींजर कहा जान दा है रुजान ना मूली दारास पी नल स्री डिटॉक्स होन दा है जैस नल स्री चे मजूद जहरी ले पदार्थ बाहर निकल जान दे हन नमबर दो पेट दियां समस्यां मा करे दूर पेट नाल जूडी किसे भी तरह दी समस्यां नो दूर कारन ले मूली जरूर खाओ मूली दे रास्ट अदर कते नेम बुदा रास मिला के पी यो एस नाल तो हनो पेट नाल जूडी हर परेशानी तो शुटकारा मिल जावीगा नमबर तेन मजबूत पाचन तंतर कच्ची मूली दी बातो जां फिर इस दे रास्ट नाम कमिला के पी नाल पाचन शक्टी मजबूत हों दी है एस तो इलावा एस नाल पेट दे कीडे वी नश्ट हो जान दी हैं नमबर चार लीवर ले फाइदे मन्द जेकर तो हनू लीवर नाल जूडी कोई वी समस्या है ता तो हनू निजमत रूप नाल मूली दी बरतो करनी चाहिदी है एस नाल तो हनू फाइदा होवेगा नमबर पांच पीलिया रोग मूली पीलिये दे रूमरी जले बहुत फाइदे मन्द है जिनना लोग कानू पीलिया हो चुका है जा जेड़े एस नो रिकावर कार रहे हैं उनना नू मूली नमकनल खानी चाहिदी है एस नाल पीलिया जल्दी ठीक हो जान दा है नमबर शे बवासीर दा इलाज कॉलनिशील फाइबर होन कारन एस नाल बवासीर दी समस्या वी कोज महिन्या च दूर हो जान दी है इस तो इलावा मूली ठंड कदेन दा कम भी कर दी है जैस नाल बवासीर जलन तो राहत मेल दी है नमबर सत ब्लड प्रेशर च फाइदे मन मूली च एंटी अक्सिडेंट गुण पाएजान दे हन जो हाई ब्लड प्रेशर नूं कंट्रॉल करन च तो अड़ी मदद कर दे हन नमबर आठ गैस दी समस्या मूली ते सेंदा नमक लगा के खान नाल पीट च होन वाली गैस दी समस्या ठीक हो जन दी है एस नाल पीट दा पारीपन भी ठीक होंदा है मूली तो होन वाली फाइदे नमबर एक तेन ग्राम मूली दे वीजानू अद्दा किलो पाणी वीचो वालो जदो पाणी अद्दा रह जावेता शान के बियो एस नाल दास वारा दिना विच पथरी शाव राही टोटके बाहर निकल जान दी है मूली दा रास पीट पीट पथरी भी नहीं बन दी नमबर दो गठिया मूली दे एक कप रास विच पंदरा भी मुद्दा अद्रक दे रास दियां पांकी एक हाफ़ता स्वेरे शाम देंच दो बार पीट नाल एक हाफ़तार जाना मूली दे बीज पीच के तिला दे तेल विच पुंड के इस दा गठिये तो प्रवाफत दी अवाज अंधी होवेतां रुजाना अद्दा कप मूली दा रास पियो नमबर चार दे द दाग छायां पोजन विच पटाशियम दी कमी होन नाल चेरे दे दाग पै जान्दे हन ते शाय वण जान्दै हन एक हाफ़ता रुजान्न एक कप मूली ते उस दे पत्यांदा र हंदे रैन नाल वाल चड़ने वंद हो जान दे हन नंबर छे जूँआ ते लिखा बाल तो के तौली ए नल पूंज के सकाल वो अते मूली दा ताजा रस कड के उसनु सेर विच पाकी चंगी तरा रचा की एक दो कांटेले तोप विच वैठ जाओ जाओ जिकार नाल जूँआ तेली खामर जान दिया हन होन सेर चंगी तरा तोके उस विच सुगांद वाला कोई विटेल लगालो नंबर सत खुजली मूली कद्धू कास कारके उस दी लोग दी खुजली वाली थां ते माल दे नाल खुजली विले फाइदा पाउंच दा है नंबर आट दांदर जानना म मूली दे पत्यां ते सुखे पत्या नुने बुदे रास विच पी के गर्म करके लगाउंदे रैन नाल कोजी दिना विच फाइदा मिलेगा नंबर नौ मावारी रुकनी दो टाई ग्राम मूली दे विज्जांदा पाउडर स्वेरे शांपाणी नाल खान नाल कोज दिना वरी खलके आउन लग जानदी है नंबर दास बवासीर रोज सवेरे एक काप मूली दारास पिंदे रैन नाला ते पकाना जान तो बाद हाथ तो अँटो बाद मूली दे पाणी नाल मोड तो अन नाल कोजी दिना विच बवासीर दी मूआरी दूर हो जानदी है नंबर ग्य थाहरदासर खत्म हो जांदा आए ति दर्द थे जालन तो श्टकरण हא मिल्डा केक्श फैटी लीवड मेек पेट विच दर्द लीवड वीच सोजों नाल पेट वेग बाद लग जो करनाहिए नबरधी लीवservice-स व freshmen नमबर चार सकेन दे रांग विच बदला लीवर दे फैटी होन करके साधी सकेन दा रांग बदलना शुरू हो जानदा है इसनाल साधा रांग पीला पह जानदा है नमबर पांच पोखना लगना जीकर साधी लीवर विच सोज आता सानू पोख लगनों हाट जानदी है नमबर चे जीकर लीवर फैटी होवे ता अखांदा रांग पीला हो जानदा है नमबर सत पैरांते हलकी हलकी सोज आजन दी है जे लीवर फैटी होवे लीवर दी सोज नू ठीक कारण दे क्रेलू नुसके नमबर एक स्फेद गुवारे दी फली गुवारे दी फली यांदा जूस कड की हार रोज पीना तो हड़े लीवर दी सोज कट जावेगी नमबर दो अधरकते शहद एक गलास गरम पाणी विच अधरकता रास्ते शहद मिला के पीनना लीवर दी प्रॉब्लम दूर हो जान दी है नमबर तैन योगा ये कर तो हनू लीवर दी प्रॉब्लम है तो सिहार रोजोगा करो इसना तो हनू फर्क महसूस होवेगा नमबर चार फलते सबजियां लीवर नू तंद रस्त रखन लेग फलते सबजियां खाणियां चाहिए हन इन विच बिटामन ते फाइबर पूर्पूर मात्रा विच हुंदा है जो साड़ी लीवर नू बमारियां तो दूर रख दे हन। नमबर पांच ताजा पानी सानू हार रोज दस बारां गलास पानी पीना चाहिदा है पानी साड़ी लीवर ली बहुत लाव दाइक है ये साड़ी शरीर विच्चो जहरी ले पदार्थवार करदा है ते लीवर फैटी हो नहीं दिन दा नमबर छे मटापा जे कर तो हड़ा वजन ज्यादा है तो हनू अपना पार कटाउना चाहिदा है हार रोज एक्सरसाइज करनी चाहिदी है नमबर सत तलेया होया खाना कट खाना चाहिदा है तलेया होया खाना ही साड़ी लीवर नू फैटी बनाउदा है ते मटापा वदन लग जानता है, आमब खान दे फाइदी, नमब एक, जिनना लोकानू पुलनदी बिमारी है, उनना नू आमब दा सेवन जरूर करना चाहिदा है, नमब दो, गर्मी दे दिना वेच गर्मी लगणते कच्चे आमब दा शर्बत पीना चाहिदा है, नम्बर तेन आंब विच बिटामन ई हुन्दा है जो अख्खाले बरदान है इस दा सेवन कारण नाल अख्खां दी रोशनी तेज हुन्दी है नमबर चार, अमब खान ना साड़ा वजन कट करने विच मदद करदा है, अमब दी गुठली विच रेशा एक्स्ट्रा चर्बी कट करने विच मदद करदा है नमबर पंच, अमब दा सेवन डायवटीज मरीजा ले बहुत लावदाइक होंदा है, ये बलड शुगर नो कंट्रॉल करदा है नमबर चे, कच्चा अमब खान ना लीवर मजबूत होंदा है, अते लीवर ना जुडियां कोई समस्या मा नहीं होंदिया नमबर सत, अमब विच अंटियोक्सीडेंट कोलन कैंसर विच बचा करदा है नमबर अट, गर्मी विच स्वाइसी खाना खान नाल स्टीटी दी समस्या होंदी है, कच्चा अमब खान नाल स्टीटी दी प्रॉब्लम नहीं होंदी नमबर नौ, अमब दे गुद्धे दा पैकल गोहन नाल जां फिर फेस्टे माल नाल फेस्टे निखार आ जान्दा है नमबर दास, अमब विच फाइवर ते बिटामन सी पर पूर मत्रा विच हुन्दा है, एसनल कैलस्ट्रोल दा संतुलन बने आ रहन्दा है नमबर ग्यारा, कच्चा अमब खाणनाल चेती चेती पेट दी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होंदी नमबर बारा, अमब खाणनाल ब्लड सर्कूलेशन ठी करेंदा है नमबर तेरा, आमब विच बिटामन सी अम्यून्टी बूस्ट करने विच मद्द करदा है एसनल मौसों बदलते बिमारियां नहीं लग दियां नमबर चौदा, औल्टी और टे कच्चे अमब खाणनाल लगाके खाना चाहिदा है नमबर पंदरा, प्रेगनेंट लेड़ी नूँ आम बदा अचार खाना चाहिदा है एसनल का मजोरी नहीं हैंदी जेकर तो हनू साधियां वीडियो जवदिया लग दियाने वेल को लवीन अपुलिव